ओम शान्ती 17 जून दो हजार चौबीस साकार मुरली आज की मुरली के सार में विश्वर रचैता शिप बाबा ने कहा मिठे वच्चे याद और पढ़ाई से ही डवल ताज मिलेगा इसलिए अपनी एम अबजेक्ट को सामने रख दैवी गुण धारन करो प्रशन है विश्वर रचैता बाब तुम बच्चों के कौन सी खिदमत करते हैं उतर नमबर एक बच्चों को बेहद का वर्सा दे सुखी बनाना ये खिदमत है बाब जैसी निश्काम सेवा कोई कर नहीं सकता नमबर दो बेहद का बाब किराई पर तखत लेकर तुम्हें विश्व का तखत नश्रीन बना देते हैं खुद तावसी तखत पर नहीं बैठते लेकिन बच्चों को तावसी तखत पर बिठाते हैं बाब के तो जड़ मंदिर बनाते उसमें उन्हीं क्या टेस्ट आएगा मजा तो बच्चों को है जो स्वरका राज्या भाग्या लेते हैं धारना के लिए मुख्यसार है नमबर एक इस दुख धाम से बुद्धियोग निकाल नई दुनिया स्थापन करने वाले बाप को याद करना है सतो प्रधान बनना है नमबर दुख बाप समान प्रेम का सागर शांती और सुख का सागर बनना है करम अकरम और विकरम की गती को जान सदा स्रिष्ट करम करने है आज की मुर्लिस का वरदान है सदा उमंग उत्सहा में रह मन से खुशी के गीत गाने वाले अविनाशी खुश नशीव भव विस्तार आप खुश नसीव बचे अविनाशी विधी से अविनाशी सिधियां प्रापत करते हो आपकी मन से सदा वह वह की खुशी के गीत बजते रहते हैं वह बाबा वह तकदीर वह मीठा परिवार वह स्रेष्ट संगम का सुहावना समय हर करम वह वह है इसलिए आप अविनाशी खुश नसीब हो आपके मन में कवी वाई आई यानि क्यों और मैं नहीं आ सकता वाई के वजाए वह वह और आई के वजाए बाबा बाबा शबद ही आता है स्लोगन जो संकलब करते हो उसे अविनाशी गवर्मेंट की स्टेंप लगा दो तो अटल रहेंगे अच्छा मिठे मिठे सिकिलधे बच्चों करती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्लिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को नमस्ते ओम शान्ती